तो भाईयो और बैनो, सस्कायब मारो भाई यह आईटम को ने? नागू नागू? मेरा नाम है नागेश नगे बाप का नाम कोब्रा नंगे दादा का नाम अजगर नंगे पर दादा का नाम अनकोंडा नंगे नहीं, बलैक मामबा क्यों? क्योंकि उनका साप सबसे काला था भाई आपको पता है नागू के गर में सबका तेड़ा है मतलब सोते वक्त इनके फाउंटर की पिछकारी बाजू वाले पी गिरती होगी तेड़ा है पर मेरा है मतलब तेरी सुसु कमोड से बाहर 30 डिगरी में गिरती होगी नहीं हम 60 डिगरी में खड़े रहते आज पता चला सुसु करने में भी जोमेट्री काम आती है अच्छा एसा नंगा अंडर्वेर में क्यों गुमता है धिंचाक पुजा आपना पाप और नंगे आपना साप कभी नहीं चुपाते हाँ तो वो अंडर्वेर क्यों पहनी है साप को थन लग रही क्या वो अंडर्वेर नहीं साप की केंचुई है ये तुम लोगों की किसमत हर बार तेड़ी क्यों पाइदा होती है ये बहुत दिनों पहले की बात है मेरे परदादा और परदादी हनीमून के लिए गए थे तभी मेरे परदादा के आखों में कोई परिंदा पर मार के चला गया और वो एक आख से अंदे हो गए सुहाग रात में अपना साप बिल में छोड़ने की बजाए बाजू पड़े चुहे पकडने के यंतर पे छोड़ दिया तभी से नंगे फैमेले की किसमत तेड़ी हो गई तो फिर अब तू सेक्स कैसे करेगा तेरा निशाना तो हर बार चुकेगा तू फानों से डर कर नोका पार नहीं होती टिशू पेपर से संडास कभी साफ नहीं होती अच्छा है अच्छा है मजनू तेरा साप तो सिधा है ना मेरा साप तो सिधा है लेकिन जहरीला नहीं है मतलब मतलब उसके साप में जहर नहीं है अबे मतलब तु इतने दिन खाली पिछकारी लेकर होली खिलने जाता था शायद ये पिछकारी उड़ाने नहीं उड़वाने जाता होगा